हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ अभी सुबह का टाइम है। यहाँ गैया घास खा रही है और यहाँ पर श्याम के पापा सो रहे हैं और यहाँ राधा और श्याम सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और यहाँ से जमुना कुएं से पानी भरकर ले जा रही होती है। अरे आज तो मैं सच में बहुत ही ज़्यादा थक गई हूँ, चलो जाती हूँ जल्दी से घर जाती हूँ, वरना ये देख लेंगे तो फिर डांटेंगे मुझे। वैसे देखा जाए तो पहले दो तीन मटका साथ में ही भर कर ले आती थी पानी, लेकिन एक ही मटके में आज मैं इतना ज़्यादा थक गई। हाँ, अरे अरे मैं तो राधा के घर तक पहुंच गई। चलो देखती हूँ राधा क्या कर रही है। सोच रही हूँ उससे कुछ टिप्स मांग लूँ अपने बच्चे के लिए। अरे अरे ये क्या, राधा और श्याम तो अभी तक सो रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, आज नहीं सही तो कभी और आकर पूछ लूंगी। <laughs> चलो जाती हूँ घर पर। वैसे काफी दिन हो गए राधा से तो मैंने बात भी नहीं किया है, इतने दिन घर पे जो थी। चलो कोई बात नहीं, जाती हूँ जल्दी से, सासू माँ भी इंतजार कर रही होंगी मेरा। ये बोलकर जमुना वहाँ से जाने लगती है और फिर तभी अचानक जमुना को कुछ होने लगता है। अरे अरे ये क्या, आ अरे ये क्या, मेरे पेट में तो दर्द शुरू हो गया। अरे अब मैं क्या करूँ, अरे ये तो बहुत ज़्यादा शुरू हो गया दर्द। चलो जल्दी से घर पर जाना पड़ेगा। ये अचानक से पेट कैसे दर्द होने लगा मेरा, अब मैं क्या करूँ, कहीं मेरा बेबी आने तो नहीं वाला है। आ अरे मैं क्या करूँ, बहुत ही जोर से दर्द हो रहा है। आ आ और फिर तभी जमुना अपने पानी के मटके के साथ नीचे गिर जाती है। आ, अरे मैं क्या करूँ, राधा राधा मुझे बचाओ जल्दी से। अरे यहाँ पर कोई है भी नहीं, अब मैं क्या करूँ, कहीं मेरी डिलीवरी तो नहीं होने वाली है। अरे आ राधा जल्दी बचाओ, जल्दी उठो। अरे मुझे जाना पड़ेगा जल्दी से घर। अरे मैं क्या करूँ, राधा जल्दी उठो, जल्दी आओ मेरे पास, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है। राधा जल्दी आओ, राधा सुनो मेरी बात। और यहाँ जमुना जोर जोर से राधा को आवाज दे रही होती है, लेकिन यहाँ राधा बहुत ही गहरी नींद में सो रही होती है। और फिर यहाँ श्याम जमुना काकी की आवाज सुन लेता है और जल्दी से जाग जाता है। अरे श्याम जल्दी उठो, मदद करो अपने जमुना काकी की। और यहाँ श्याम जल्दी से उठकर अपनी मम्मी के पास देखने लगता है। यहाँ राधा सो रही होती है, इसलिए श्याम अकेले ही वहाँ पर जाने लगता है। अरे श्याम अपनी मम्मी को भी जगा लो जल्दी से। अरे ये क्या, श्याम तो अकेले ही जा रहा है। और फिर श्याम वहाँ खड़े होकर इधर उधर देखने लगता है कि आवाज आखिर कहाँ से आ रही है। और फिर श्याम जमुना काकी को देख लेता है और उनके पास जाने लगता है। अरे आह आह अरे अरे श्याम तुम हो क्या? और यहाँ पर श्याम जमुना काकी की मदद करने की कोशिश करने लगता है। अरे श्याम तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे, जल्दी जाके अपनी मम्मी को जगाओ, जल्दी से राधा को जगाओ, मुझे उनकी जरूरत है। श्याम जल्दी करो, मुझे बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है। और यहाँ श्याम बहुत ज्यादा डर जाता है और भागते भागते कहीं पर जाने लगता है। अरे वाह, लगता है श्याम अपनी मम्मी को जगाने जा रहा है। जल्दी करो श्याम, जल्दी जगाओ राधा को।
अरे अरे ये क्या, ये श्याम क्या कर रहा है? और फिर यहाँ श्याम अपने दूध की बोतल उठाने लगता है और उसे लेकर जमुना काकी के पास जाने लगता है। अरे लेकिन आखिर श्याम ये दूध की बोतल क्यों लेके जा रहा है जमुना के पास? श्याम जल्दी से राधा को जगाओ। और यहाँ श्याम जमुना को दूध पीने के लिए बोलने लगता है। अरे अरे श्याम तुम मेरी बात समझ क्यों नहीं रहे हो? मुझे नहीं पीना है, मुझे नहीं चाहिए, जल्दी से तुम अपनी मम्मी को जगाओ। आह आह श्याम मुझे बहुत ही दर्द हो रहा है, जल्दी करो बेटा, जल्दी से अपनी मम्मी के पास जाओ। और यहाँ श्याम सारी बातें समझ जाता है और फिर जल्दी जल्दी डरते डरते अपने मम्मी के पास जाने लगता है। अरे लगता है श्याम अपनी मम्मी को जगा लेगा, जल्दी करो श्याम। और यहाँ श्याम अपनी मम्मी को जगाने लगता है और यहाँ राधा जागने का नाम ही नहीं ले रही होती है। और फिर श्याम जल्दी से अपने पापा के पास जाने लगता है। अरे ये क्या, राधा तो उठी ही नहीं। हाँ श्याम जल्दी से कृष्णा को जगाओ। और यहाँ श्याम अपने पापा के ऊपर कूदने लगता है और उन्हें जगाने लगता है। अरे अरे भाई क्या हुआ? और यहाँ तभी राधा भी जाग जाती है। हो अरे श्याम तुम हो क्या? क्या हुआ बेटा, क्यों जगा रहे हो? चलो देखती हूँ। अरे कहाँ गया ये लड़का? अरे देखो तो जरा अपने पापा के पास गया है, क्या हो गया आखिर? अरे श्याम क्या हो गया बेटा, तुम मुझे क्यों जगा रहे हो इतने जल्दी जल्दी? और यहाँ श्याम जमुना काकी के पास इशारे कर रहा होता है। अरे क्या बात हो गई? अरे अरे ये क्या, ये तो जमुना है। अरे राधा जल्दी देखो, वो जमुना है ना, वो तो पेट से और यहाँ पर क्या कर रही है और वो नीचे कैसे गिरी है? जल्दी करो, जल्दी चलते हैं, लगता है वो मुसीबत में है। राधा जल्दी करो। अरे अरे हाँ श्याम के पापा आप सही बोल रहे हो, तो जमुना ही है। अरे ये क्या, ये क्या हो गया? चलो जाकर देखती हूँ जल्दी से। अरे जमुना, आह, अरे राधा तुम हो क्या? जल्दी से मेरी मदद करो। अरे हाँ हाँ जमुना क्यों नहीं बोलो तो, आखिर क्या हुआ, आखिर क्या हो रहा है ये? कहीं कुछ मुश्किल तो नहीं है? तुम्हें तो डॉक्टर ने मना किया था ना काम करने के लिए। अरे राधा सबसे पहले वो सब छोड़ो, मेरी मदद करो ना, मुझे बहुत ही दर्द हो रहा है। अरे हाँ हाँ जमुना क्यों नहीं, रुको मैं अभी तुम्हें उठाती हूँ। अरे तुम चिंता मत करो, कुछ भी नहीं होगा तुम्हारे बेबी को, ठीक है ना, मैं अभी तुम्हारी मदद करती हूँ। अरे हाँ राधा जल्दी से मेरी मदद करो, लगता है मेरी डिलीवरी का टाइम आ गया है, जल्दी से कुछ करो। अरे हाँ हाँ जमुना क्यों नहीं? अरे श्याम के पापा आप जल्दी से जाकर नर्स दीदी को बुला लाइए, जल्दी कीजिए। हाँ हाँ राधा मैं जल्दी से जाता हूँ, जल्दी से नर्स दीदी को बुला कर लाता हूँ, तुम चिंता मत करो, ठीक है ना। जब तक तुम जमुना का ख्याल रखना, ठीक है, मैं अभी आता हूँ दस मिनट में। अरे बच्चे को कुछ भी नहीं होना चाहिए, चलो मैं जाता हूँ जल्दी से। अरे जमुना चिंता मत करो, ठीक है ना, सब सही होगा। देखो श्याम के पापा गए हैं बुलाने के लिए नर्स दीदी को। हाँ राधा मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, बस मेरा बच्चा सही सलामत हो। आह अरे क्या हो गया कृष्णा ने मुझे कुछ अच्छे से बताया ही नहीं। चलो चलकर देखते हैं कहीं राधा को कुछ हुआ तो नहीं है। अरे हाँ मम्मी जल्दी चलिए। अरे हाँ हाँ सोनम जल्दी चलो, मुझे बहुत ज्यादा चिंता हो रहा है, पता नहीं कृष्णा इतने जल्दी में क्यों था। अरे हाँ मम्मी जल्दी चलिए, राधा आंटी को कुछ हुआ तो नहीं है। अरे नहीं सोनम ऐसा कुछ भी मत बोलो, चलो चलते हैं जल्दी से। अरे राधा ये तो जमुना है ना, जमुना को क्या हुआ, ये सब क्या हो रहा है, जल्दी बताओ मुझे, वो ठीक तो है ना? राधा जल्दी करो।
अरे हाँ हाँ दीदी वो ठीक है, लगता है जमुना की डिलीवरी का टाइम आ गया है, इसलिए उसका पेट दर्द हो रहा था और वो गिर गई नीचे। अरे हाँ राधा देखो तो जरा डिलीवरी का टाइम आ गया है जमुना का। नर्स दीदी कहाँ पर है, उन्हें जल्दी से बुलाना पड़ेगा हमें। अरे वाह, लगता है छोटा बेबी आने वाला है। <laughs> श्याम तुम समझ रहे हो ना, अब तुमसे भी ज्यादा प्यारा बच्चा आएगा यहाँ पर। <laughs> चलो हम देखेंगे, ठीक है ना, बहुत ही मजा आएगा। और यहाँ पर श्याम हंस रहा होता है। और फिर तभी श्याम के पापा नर्स दीदी को बुला लाते हैं। अरे मैंने मना किया था जमुना को कि काम मत करना, लेकिन ये लड़की मेरी सुनती ही कहाँ है, जल्दी चलो। अरे ये क्या, देखो आ गई नर्स दीदी। अरे ये क्या, देखो जमुना की डिलीवरी का टाइम आ गया है, यही टाइम है, चलो हमें जल्दी से कुछ करना पड़ेगा, लगता है बच्चा आने वाला है। चलो राधा तुम एक काम करो, जल्दी से चादर का इंतजाम कर लो, ठीक है ना। चलो हमें डिलीवरी करनी पड़ेगी, हमें जल्दी से कुछ करना पड़ेगा, कुछ भी रिस्क लेना सही नहीं होगा, बेबी बस इस दुनिया में आने वाला है। अरे अरे हाँ हाँ नर्स दीदी क्यों नहीं, मैं जल्दी जाकर चादर लेकर आती हूँ। अरे जमुना तुम चिंता मत करो, तुम्हारा बच्चा सही सलामत आ जाएगा इस दुनिया में। आह, हाँ नर्स दीदी जल्दी से कुछ कीजिए, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। और यहाँ पर राधा और चंदा चादर पकड़कर खड़ी हो जाती हैं। जमुना तुम हिम्मत से काम लो, ठीक है ना, अभी सब ठीक हो जाएगा, <laughs> बस अभी हो जाएगा। आह आह नर्स दीदी मुझे बहुत दर्द हो रहा है। हाँ हाँ जमुना कोई बात नहीं। और यहाँ श्याम अपने जमुना काकी की आवाज सुनकर नहीं रुक पाता है और उनके पास जाने लगता है। अरे अरे श्याम ये तुम क्या कर रहे हो, जाओ यहाँ से बेटा, ये तुम्हारे देखने वाला चीज नहीं है, चलो हटो। अरे ये क्या, ये लड़का भी ना कितना बेशरम है। रुको श्याम रुक जाओ, कहाँ पर जा रही हो, मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी। अरे रुक जाओ, पता है वो तुम्हारी जमुना काकी है, लेकिन थोड़ी देर रुक जाओ, बस बेबी आने ही वाला है। अरे अरे हो गया लगता है। अरे वाह मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ। अरे वाह जमुना देखो कितना प्यारा है ये बच्चा, <laughs> सच में बहुत ही ज्यादा प्यारा है, बिल्कुल तुम्हारे ऊपर गया है। सबको बधाई हो, लड़का हुआ है। अरे सच में <laughs> मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ जमुना। <laughs> और यहाँ जमुना का बेबी हो जाता है। अरे वाह देखो तो कितना सुंदर है ये बच्चा, किसी की भी नजर ना लगे। <laughs> जमुना देखो कितना सुंदर है तुम्हारा बेटा। <laughs> अरे डॉक्टर आपका बहुत ही ज्यादा शुक्रिया, मेरा बेटा <laughs> मेरा बेटा। हाँ जमुना तुम्हें और तुम्हारे परिवार को ढेर सारी शुभकामनाएं। <laughs> बहुत ही प्यारा बच्चा है, देखो सब लोग देखो जमुना का बच्चा कितना सुंदर है, किसी की भी नजर ना लगे। एक बार फिर से सबका ढेर सारा शुक्रिया।
अरे नर्स दीदी कितना प्यारा है बच्चा, मुझे भी दीजिए ना, मुझे भी दीजिए, मुझे भी खिलाना है बेबी को, जल्दी से दीजिए ना नर्स दीदी।
<laughs> देखो श्याम ये तो तुमसे भी ज्यादा प्यारा है। <laughs> अरे नहीं सोनम बेटा तुम्हें नहीं दे सकती हूँ, ये अभी बहुत ही ज्यादा छोटा है, तुम संभाल नहीं पाओगी बच्चे को। <laughs> अच्छा ये लो जमुना तुम्हारे बच्चे को तुम ही संभालो। अरे हाँ हाँ नर्स दीदी लाइए मेरे बच्चे को। और हाँ अपने बच्चे का अच्छे से ख्याल रखना। दोस्तों अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.